जासवर मैं एक हैने वीडियोत सुर्ण सब्सक्राइब कर लिजिए बैल आइकन ने बटाया गया है कि एक जाविया बनाईए प्यक्यूर जो के एक काईमा जाविया हो तो देखिए नाते हैं पहले एक जाविया प्यक्यूर जो के काईमा हूं हे नजर आ रहा है हमें काइमा हम इसे चेक भी करेंगे के वाकिमी काइमा दाभिया बना है या नहीं मुरा है अदोन हिस्से में एक स कोई नकता लेने का है हमें इस नाम दाविया पि क्यो आर क्यों को हम Waiting के दर दर्मियान में लेंगे बिल्कुल यहां पे नुक्ता लेंगे और दो श्वाइन निकलेंगे यहां से और इस दोनों की पहिमाईशों की हमें जमा करना है कि उनका मजबूआ कितना होता है चलिए देखते हैं यहां पर हमने हमारा चांदर रख दी है हम S Q R की पैमाईश गिनना शुरू करेंगे चांदे का जो दर्मियान नुक्ता है वो Q पर रहेंगा और यहां से बेसे से हम शुरू करेंगे गिनना 10, 20, 30, 40 एंड तो S Q R की पैमाईश हमें यहां पर नजर आ रही है 50 और यहां से 50 के की गिनना शुरू करते हैं तो 60 तक 10, 70 तक 20, 20 एंड 40 तो P QS हमें 40 का नजर आ रहा है यहांने S Q R 50 का नजर आया और P QS 40 का नजर आया इनकी जमा किये तो इनका मजमूह हो जाएंगा 90 तो क्या कहलाएंगे वो जाविय एक दूसरे के मुकम्मिला जाविय कहलाएंगे यहां कम्लिमेंटरी एंगल्स कहेंगे उन्हें हम ऐसे जाविय जिनकी दो जावियों की पैमाईश का मजमूह 90 डिगरी होता है यहां P QS और SQR एक दूसरे के मुकम्मिला जाविय है क्योंकि उनकी पैमाईश का मजमूह 90 दरजे हो रहा है चलिए आगे पढ़कर देखते है कि अ कम्या लिख लेंगे 40 उसके बाद मेजर एंगल PQR PQR यहां भी उसकी पैमाईश अंदर लिखी गई है उसे हम लिख लेंगे यहां पर एंगल PQR is equal to 50 डिगरी उसके बाद में दोनों की जम्मा करना है मेजर एंगल ABC प्लस मेजर एंगल PQR 40 और 50 कितने होते 90 तो यहां भी बहुत कर दोनों करेवाएं क्या हें ABC और PQR एक दुसरे के मकमला जावी है क्योंकि इनकी पैमाईश का मजमुआ कितना हो रहा है 90 दरजे हो रहा है हमें पता है अभी हमने दमिखे के ऐसे जनकी पैमाईश का मजमूआ 90 दरजे होता है उन्हें मुकं nouveau जाविए कहते हैं चल सटर डर्जे का जो मुकमले जाविया है उसकी पैमाइश हम एX करेंगे, तो X plus 70 is equal to 90, देखिए, 70 plus X या X plus 70 बात एक ही है, is equal to 90, अब यहां से क्या होंगा, हमें X मालूम करना है, 70 तो अलड़ी दिया गया है, और 90 मुकमले जावियों की पेमाईश का मजबूँ होता है, तो हम X को यहां पर रहने देंगे, और 70 को इधर भेश देंगे, यह जमा इधर गया, तो नफी हो गया, और 70 इधर नफी में आ गया, तो यह बन गया, X is equal to 90, नफी 70, और 90 में 70 नफी करें, कितने बचते हैं, 20, तो 70 डिगरी पेमाईश के जावियों की, मुकमले जावियों की पेमाईश कितनी होंगी, 20, क्योंकि हमें इन दोनों का तो एक दुसरे के मुकमल अजाविय है, एक दुसरे के मुकमला है, यह इन दोनों की पेमाईश के मजबूआ कितना है, 90 है, तो हर एक की पेमाईश मालूम कीजिए, हमें हर एक की पेमाईश मालूम करना है, पहले, ए प्लस 15 प्लस 2A is equal to 90, यहां पर देखिए, हमने एक साज़र का हम उदर भेजेंगे, यहां पर जम्ह में था उदर गया तो रखि हो जाता है, हमें पता है कि जब कोई अद Claus जम्ह से बुराबर के उदर जाता है, तो रखिय होता है, जरब से जाता gram होता है, और टक्सिम से जाता है तो रखिय है उन्हें उसका बरभबर के इधर भेजना है तो यह हो जाएगा तक्सिम में देखते है एर बराभर 75 तक्सिम 3 ऑफ 7 के 3 हिस्से करेंगे हम यहंत तीन लोगों में तक्सिम करेंगे तो आए ए बराबर 25 यह निकाल लिए अब यहां पर हम अब A की value रखेंगे और हल कर लेंगे, यहां भी A की value रखेंगे और हल कर लेंगे, फाले करते हैं, A जम्मा 15 is equal to 25 जम्मा 15, 25 की विए क्योंकि A बरावर 15 है और यहां पर A दिया है, 25 और 15 की जम्मा आती है 40, दूसरा है 2 A, 2 A जरब में है तो 2 into 15, 25 is equal to 50, यहां पर देखिए, यह दोनों की हमने हल लिये यह दुसरे के मुकम्मिला है, और यह जावी की पैमा 15 है और दुसरे की 50 है तो यह हो जाएंगे दुसरे के मुकम्मिला, चुछ बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए आपके समझ में आ चुका हूँगा मुकमला जावी है और उनकी मिसाले किस तरह हल करनी है आपका घर काम रहेंगा मश्च के सवालात सोला को हल करना है आपको और इंशालला हमारा अगला वीडियो रह